देखो जी आईसोमेट्रिक को समझना है तो आपको ज्वाइंट को जानना पड़ेगा बिना ज्वाइंट को जाने आप आईसोमेट्रिक को नहीं समझ सकते हो क्योंकि ज्वाइंट बहुत मैटर करता है इस आईसोमेट्रिक ड्राइंग में जब भी आप पाइप रीटर का काम करोगे तो उसमें यह ज्वाइंट आपको आएंगे ही आएंगे यह जानना जरूरी हो जाता है कि आईसोमेट्रिक में मुख्य रूप से कितने प्रकार के ज्वाइंट आपको मिलेंगे ज्वाइंट पे बहुत कुछ कुछ हाधारित होता है यह जो जॉइंट है ना यह बहुत कुछ मैटर करता है जैसे माल लीजिए आपको जहां पर पर बेलडेड जॉइंट दिया गया है वहां पर अपर त्रेडड जॉइंट दे दोगे तो प्राबलम हो जाएगी अगर कोई मैटेरियल है जो बेल्डेट जॉइंट का है और आप गए ठ्रेडड उठा लाए ठ्रेडड उसको जॉइंट करा दिये तो वहाँ पर प्राबलम हो जाएगा इसलिए आपको आइसोमेट्रिक समझने के लिए जॉइंट को समझना इंपार्टेंट होता है अब आप इस आइसोमेट्रिक ड्राइंग को देखिए अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा कि यह बेल्डेड जॉइंट है बेल्डेड जॉइंट है बेल्डे जॉइंट दिखाई दे रहे हैं ऐसे ही यहां पर आप देखें तो यहां पर प्लांशे जॉइंट दिखाई दे रहे हैं तो इसी प्रकार से आईसोमेट्रिक ड्राइंग में अलग-अलग जॉइंट होते हैं संपूर्ण जॉइंट का कारिकरम जो है आपको अलग कारिकरम में दिया जाएगा जैसे कि जॉइंट कितने प्रकार के होते हैं क्या उसके मुखे सिंबल होते हैं कौन सा joint कहां पे दिया जाता है तो यह अलग कारिक्राम होगा लेकिन आज हम सिर्फ यह समझेंगे कि आईसोमेट्रिक ड्राइंग में joint कितने प्रकार के होते हैं और उसको कैसे देखे जाते हैं और उसके सिंबल क्या होते हैं जैसे आप देखें यहाँ पर जो देख रहे हैं यह जो जॉइंट बनाया गया है यह फ्लांच जॉइंट है फ्लांच से फ्लांच का जो जॉइंट दिया जाता है नट बोल्ट की सहायता से बोल्टिंग करके जॉइंट दिया जाता है उसको फ् numbering करती है कोई कोई इंजिनेरिंग कि नहीं करती है लेकिन यहां पर देखें किma में यहां हैं पर आप देखेंगे तो यहां पर यह BRA आ है कि यह जो जॉइंट है जो एक नंबर का जॉइंट है यहां पर जितने भी जॉइंट आपको दिखाए गया है जैसे यहां पर यहां पर जेटू करके लिखा गया है जैसे यह वाल्व से ले के और यह जो फ्लांच के बीच में जॉइंट दिया गया है यह जे वन करके लिखा गया है ऐसे ही यह सभी जॉइंट पे सभी फ्लांचे जॉइंट पे यह नंबरिंग करके लिखा गया जैसे यहां पर आप देखें जे 15 लिखा गया यहां पर देखें जे 17 लिखा गया है तो इस प्रकार से अलग-अलग इंजिनेरिंग जो है फ्लांशे जॉइंट को अपना नंबरिंग करती है अब हम बात करेंगे welded joint की तो देखें welded joint जो होता है दो प्रकार का होता है एक butt weld joint होता है और एक socket weld joint होता है तो इस isometric drying में जो आप देख रहे हैं यह butt weld joint है जैसे यह फ्लांश से pipe का जो दिया गया है तो आप देख रहे हैं यह butt weld joint है यहाँ पर जो एक नंबर बना के लिखा गया है यह butt weld joint है इसी प्रकार यह joint बनाया गया है दो नंबर में तो यह butt weld joint है इसी प्रकार यह पांच नंबर में यह जो joint आप देख रहे हैं यह बट वेल्ड joint है तो इसमें आप देखेंगे यहां पर यह सारे s hvad joint दिखाएगए हैं अगर आप इस material को check करें यहांकि जो material है उसको अगर check करेंगे तो वो रख रहे हैं तो यह साय भाट यह हैं से आगर यर्स Wales यह साकेट वेल्ड है ठिक है तो हमने जाना कि ज। ज्वाइंट जो है वह तीन प्रकार के जॉयंट आईसोड्रिक में दिखाये जाते हैं जिसमें हैं फ्रांचे ज्वाइंट बेल्डट जॉयंट और थ्रेड़ जॉयन्ट अब हम इसकी बात करते कि जॉइंट को कैसे पहचानते हैं कैसे आप आइसोमेट्रिक को देखते ही यह पहचान लें कि कौन सा जॉइंट है तो इसके लिए इसके सिंबल है और आइसोमेट्रिक में जो लिखा जाता है बिलाफ मैटेरियल में उसको देखते ही आप तुरत पहचान सकते हैं कि कौन सा और हमें कौन सा मेटेरियल इसू कराना चाहिए जैसे मालने आप यह सिंबल देखें अगर यह लाइन पे यहाँ पे बिंदी बना दिया जाता है और आगे कुछ नंबरिंग कर दी जाती है तो यह समझ लें कि यह बट वेल्ड है ठीक है अगर लाइन पे ऐसे करके और ऐसे बन दिया जाए तो यह समझ लें कि यहां ठीक है अगर लाइन पे ऐसे करके ऐसे बना दिया जाए और यहां पे बिंदी बनाया जाए तो समझ लें कि यह साकेट वेल्ड जॉइंट है वेल्ड जॉइंट में आप यह समझें कि यह बट वेल्ड है और यह साकेट वेल्ड है इसी प्रकार यदि लाइन पे ऐसे बना करके ऐसे कर दिया जाए तो यह समझ लें कि यह threaded joint है threaded joint और circuted joint में एक ही अंतर होता है यहाँ पर बिंदी होती है और यहाँ पर बिंदी नहीं होती है अगर फ्लांच का ये सिंबल बना करके फ्लांच का ये सिंबल बना करके ऐसे दे दिया जाए तो समझ लें कि यह फ्लांचेट जॉइंट है यह बोल्टेट जॉइंट है इसके अलग अलग प्रकार से इसको दिखाया भी जाता है अगर फ्लांचेट जॉइंट होगा तो कोई-कोई इंजिनिरिंग ये त्रिभूज में मार्किंग करेगी अगर ये वेल्डड जॉइंट होगा तो इसमें इस प्रकार के लिखेगी साकेटेट हो या बट वेल्ड हो वेल्डड जॉइंट है तो उसमें इस प्रकार का करती है कि अब हिसमें भी साप वेल्ड और फिल्ड वेल्ड जैसा कि हम ने जाना कि अगर इसी लाइन पर यहां पर अगर यह करके है आइसे बिंदी बना करकर अगर नबरन नंबरिंग करती है तो यह साप वेल्ड है अगर इसी लाइन पे क्रास कर दे यानि कि इस बिंदी को क्रास कर दे तो फिल्ड वेल्ड हो जाती है और इसकी नंबरिंग जो है ख़श्ट भुजाकार में या चतु स्कोर में करती है इसी प्रकार से फिल्ड वेल्ड और साफ़ वेल्ड को हम समझते है कि pressing क् tämä लिखा रही क्या लिखा रहाँ में बिलाफ मैटेरियल में जैसे से हम जानते हैं यह पर यह साचेटेड जो यह थरेड कि स्यूंच है अधिर बिल्लाफ मैटेरियल में क्या यह यहां पर अगर अगर आप एक रहे हैं यह ऐसे बना करके और इसमें बिंदी टाइप का दिखाई दे रहा है बिंदी टाइप का दिखाई दे रहा है तो यह साकेटेड जॉइंट है अब इसको हम बिल आफ मैटेरियल में देखते हैं जैसे कोई भी मैट यहां पर ले ला है यह जैसे देखां यहां पर देखते हैं जैसे यहां पर लिखाग्या है कि YSW है तो 21 इसका सिम्बल देख करके और दुसरा विलॉफ में जो YSW लिखा हुआ है वह समझ लगा कि साकेट वेल्ड है इसी प्रकार से हम फ्रेड़ेट जॉइंट को देखते हैं आप इस आइसमेट्रिक ड्राइंग में देखें जैसे कि बताया गया है कि किसी भी लाइन पे इस प्रकार का अगर सिंबल बना दिया जाया और बीश में बिंदी ना हो तो वह थ्रेड़ेड जॉइंट हो जाता है जैसे कि यहां पर इस आइसमेट्रिक ड्राइंग में असपश्ट तर पर दिखाई दे रहा है कि यहां पर यह बिंदी नहीं बनाई गई है यहां पर यह बिंदी नहीं बनाई गई है लेकिन अगर मैटेरियल कोड में लिखाई देगा है अब देखां यहाँ पे जो लिखा गया है तो एलभव 90 डिग्री का यह क्लास और यह ती लिखा गया फीमेल करके लिखा गया है यह तो इस प्रकार से हम यह समझे कि जो जुट होता है वह किस प्रकार से आईसोमेट्रिक दिखाती है यह कारिकरम आपको पसंद आया है तो किर्प्या लाइक करें सेयर करें सब्सक्राइब करें और कमेंट बाक्स में अपने राय से जरूर अवगत कराएं आज के लिए इतना ही धन्यवाद नमस्कार